दोस्तों अगर आपने भी matric pass scholarship 2023 के लिए अपना फॉर्म फिलअप किए हुए थे तो आप लोगों को पता होगा कि आप लोगों को जो दस हजार रुपये की राशि दी जाती है उस राशि को प्राप्त करने के लिए आपको अपना bank verification करना होगा। जैसा कि इससे पहले भी हम आपको वीडियो बनाकर जानकारी दे चुके हैं कि आप लोगों को जो दस हजार रुपये की राशि दी जाएगी उसके लिए आप लोगों को bank verification करना होगा और आप लोगों का जो bank verification का लास्ट डेट है वो भी आ चुका है। तो जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि bank verification का जो लास्ट डेट है वो 7 अक्टूबर 2023 तक रखा गया है। 7 अक्टूबर 2023 से पहले जो है आप लोगों को अपना bank verification कर लेना है। अब बात आती है कि आप लोग bank verification करेंगे उस टाइम जो है आप लोग कौन सा अकाउंट bank verification करते समय देंगे जिससे कि आप लोगों का जो पैसा है वो बहुत ही आसानी से आपके अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाए और आप लोगों का जो दस हजार रुपये की राशि है उसको लेने में आपको कहीं भी किसी प्रकार की समस्या न हो। तो दोस्तों आप सभी को bank verification करने से पहले आप लोगों को चेक करना होगा कि आपका जो बैंक है वो कौन सा बैंक है जो matric pass scholarship 2023 के लिए वेरीफाई किया गया है और जो बैंक matric pass scholarship 2023 के लिए वेरीफाई किया गया है उसी बैंक का details आपको फिलअप करना होगा। अगर आप bank verification करते समय किसी दूसरे बैंक का details फिलअप करते हैं तो इससे क्या होगा कि आप लोगों का जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाएगा और आप लोगों को जो दस हजार रुपये की राशि है वो नहीं मिल पाएगा। तो आज के हम इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी बताएंगे कि आप लोगों को जो bank verification करना है उस समय आप लोगों को कौन सा बैंक का details फिलअप करना है। तो ये सारा जानकारी प्राप्त करने के लिए आपको इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखना होगा। इस वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं कीजिएगा, वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे Like Share जरूर कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी इस प्रकार की अपडेट होगी वो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेगी। तो चलिए हम बिना देरी की आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं हम जो है मुख्यमंत्री बालक बालिका माध्यमिक प्रोत्साहन योजना 2023 के ऑफिशियल वेबसाइट पर अभी हैं और इस वेबसाइट पर जब आप आएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे इम्पोर्टेंट नोटिस में तो बताया गया है सभी छात्राओं को सूचित किया जाता है कि जिनका भी आधार आपके बैंक खाता से सीडेड यानी डीबीटी के लिए लिंक नहीं है वो बैंक से तुरंत संपर्क करें, क्योंकि आधार सीडिंग और खाता से आधार लिंक अलग चीजें हैं। जिनका भी बैंक अकाउंट आधार के साथ सीडेड नहीं है उनका भुगतान नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पर आप सीधा समझिए कि अगर आपका जो बैंक है वो आधार के साथ सीडेड नहीं है तो आपका जो दस हजार रुपये की राशि है वो आपको नहीं मिलेगा। लेकिन अब यहाँ पर आप कहेंगे कि हमारा अकाउंट तो आधार से सीडेड है, तो अभी जो है हमारा अकाउंट वेरीफाई हुआ है और तभी हम लोगों को यूजर आईडी और पासवर्ड मिला और तभी हम अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट कर पाए हैं। तो ये तो बिल्कुल सही है। अब यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि अब जिस टाइम जो आप अपना bank verification करेंगे उस टाइम जो आप बैंक अकाउंट का details फिलअप करेंगे वहां पर जो है आपको उसी बैंक अकाउंट का details फिलअप करना है जो अकाउंट आपके आधार के साथ सीडेड हो।
अगर आप किसी दूसरे अकाउंट का डिटेल्स फिलअप कर देते हैं और वो बैंक जो है आपके आधार कार्ड से सीधे नहीं होगा तो ऐसे में जो है आप लोगों को जो दस हजार रुपये की राशि मिलने वाली है वो आप लोगों को नहीं मिलेगा। तो आप कैसे चेक करेंगे कि आपका जो बैंक है वो कौन सा बैंक आधार के साथ सीधे है, तो चलिए उसकी भी जानकारी समझ लीजिए, फिर उसके बाद जो है हम आगे की अपडेट के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों अगर आपको भी चेक करना है कि कौन सा बैंक आपके आधार कार्ड के साथ सीधे है तो उसके लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल या लैपटॉप में गूगल को ओपन करना होगा। उसके बाद यहाँ पर सर्च बार में सर्च करना होगा माई आधार। तो जैसे ही आप माई आधार लिखकर सर्च करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक न्यू इंटरफेस होगा और यहाँ पर जो है सबसे पहले नंबर पर my Aadhaar unique identification authority of India का लिंक मिलेगा। इस वाले लिंक पर क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आप माई आधार के ऑफिशियल पोर्टल पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे और यहाँ पर जो है आपको एक ऑप्शन मिलेगा लॉगिन का, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना आधार नंबर फिलअप करना होगा। आधार नंबर फिलअप करने के बाद यहाँ पर जो कैप्चा कोड शो हो रहा है सेम इसी कैप्चा कोड को यहाँ पे फिलअप कर देना है और उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेंड ओटीपी का, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, तो उस ओटीपी को यहाँ पे आपको फिलअप कर देना है जो ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे प्राप्त हुआ है। ओटीपी इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा लॉगिन का, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आप इस पोर्टल पे लॉगिन हो जाएंगे। इस पोर्टल पे लॉगिन होने के बाद यहाँ पर आपको नीचे को स्क्रॉल करके नीचे आना होगा। नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा बैंक सीडिंग स्टेटस का, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक न्यू इंटरफेस शो हो जाएगा और यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा congratulation your Aadhaar bank mapping has been done. और यहाँ पर आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जहाँ पर जो है आपके आधार कार्ड से जो भी बैंक सीड होगा उसकी जानकारी शो हो जाएगा। तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ पर जो आपको देखने को मिलेगा वो आपके आधार कार्ड के लास्ट का फोर डिजिट शो होगा और उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो बैंक नेम देखने को मिलेगा। आपका जो भी बैंक आपके आधार कार्ड से सीड होगा उसकी जानकारी यहाँ पर आपको मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो बैंक सीडिंग स्टेटस में जो है एक्टिव शो कर रहा है और अगर यहाँ पर आपके बैंक सीडिंग स्टेटस में डी एक्टिव शो हो रहा है तो ऐसे में आपको अपने बैंक में विजिट करना होगा और वहां से जो है आपको अपने बैंक सीडिंग स्टेटस को एक्टिव करवाना होगा। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे में देखेंगे तो लास्ट अपडेट डेट देखने को मिलेगा, यानी कि आपका जो बैंक है आधार कार्ड से जिस भी डेट को सीड हुआ होगा वो डेट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो आप लोग matric pass scholarship 2023 के लिए अपना bank verification करेंगे उस समय जो है आपको इसी बैंक का डिटेल्स फिलअप करना होगा जो बैंक यहाँ पर आपके आधार कार्ड से सीड बताएगा। यानी कि आप लोग अपने आधार सीडिंग स्टेटस को चेक करेंगे और यहाँ पर बैंक नेम वाले सेक्शन में जिस भी बैंक का नाम शो होगा उसी बैंक का जो डिटेल्स है वो आप फिलअप कीजिएगा, तो अभी आप लोगों का जो पैसा है वो आप लोगों के अकाउंट में भेजा जाएगा। तो जैसा कि अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं, हम जो इस स्टूडेंट का बैंक सीडिंग स्टेटस चेक किए हैं तो यहाँ पर बैंक सीडिंग स्टेटस में बैंक ऑफ बड़ौदा का नाम शो हो रहा है। तो इसका जो bank verification होगा उस समय जो है इस स्टूडेंट का जो बैंक ऑफ बड़ौदा में अकाउंट होगा उसी अकाउंट का डिटेल्स फिलअप करना होगा। तो दोस्तों ये तो आप समझ गए हैं कि आप लोगों को जो bank verification करना है उस समय आप लोगों को किस बैंक का डिटेल्स फिलअप करना है। अब हम बात कर लेते हैं कि आप लोगों को जो bank verification का ऑप्शन है वो कब मिलेगा, क्योंकि अभी जो है आप लोगों में से किसी भी स्टूडेंट को bank verification करने का ऑप्शन नहीं मिला है। तो देखिए आप लोगों को जो bank verification का ऑप्शन है वो एक से दो दिनों के भीतर आप लोगों को मिल जाएगा। और जैसे ही आप लोगों को bank verification का ऑप्शन मिलेगा हम आपको वीडियो बना करके जानकारी दे देंगे कि किस प्रकार से आप लोगों को bank verification करना है। तो दोस्तों आज के हम इस वीडियो में मुख्यमंत्री बालक बालिका माध्यमिक प्रोत्साहन योजना 2023 के bank verification करते समय आप लोगों को किस बैंक अकाउंट का डिटेल्स फिलअप करना है, जिसके रिगार्डिंग हम कंप्लीट प्रोसेस आज के इस वीडियो में बताए हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको यह वीडियो काफी ज्यादा पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह की अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर अभी तक आप हमारे व्हाट्सअप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो हमारे व्हाट्सअप चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां से जाकर आप हमारे व्हाट्सअप चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि जो भी अपडेट होती है वो सबसे पहले हम अपने व्हाट्सअप चैनल के माध्यम से आप तक प्रोवाइड करते हैं। तो दोस्तों फिलहाल आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद।